हेलो एवरीवन, देखो आज हम आपका sprinkler irrigation पढ़ेंगे, ठीक है। ये ध्यान रखो, जब आप sprinkler irrigation पढ़ रहे हो तो इसके कौन-कौन से क्वेश्चन आपके बनते हैं। एक तो क्वेश्चन बनता है कि sprinkler irrigation क्या है, इसके लिमिटेशंस क्या हैं, एडवांटेजेस क्या हैं। एक आपका बेसिक क्वेश्चन ये बनता है जो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, है ना। फिर आपका बनता है स्प्रिंकलर क्वेश्चन का कि डिजाइन आप कैसे करोगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन इसका डिजाइन के सारे फॉर्मुलेस याद करना। In the design you will have to mention the formulas, but it is very difficult to remember all the formulas. So what I will do, I will make, मतलब मैंने एक ट्रिक बनाई है, ठीक है, तो आप उससे जो बेसिक फॉर्मुलेस है वो वहाँ पे लिख देना और डिजाइन के स्टेप्स लिख देना तो हो जाएगा, क्योंकि डिजाइन के बहुत सारे क्वेश्चन इस पे आए हैं। ये इजी चैप्टर है, थोड़ा लेंदी रहेगी ये वीडियो, पर ये इजी है काफी, है ना। देखते हैं। अब देखो आपका sprinkler irrigation बेसिकली होता क्या है, जब आपका वाटर जो है स्प्रे के फॉर्म में, स्प्रिंकलर मतलब यहाँ पे स्प्रिंकलर लगे होते हैं ऐसे करिए, और वाटर आपका ऐसे मूव करता है ये, ठीक है, ऐसे। तो when the water is applied in the form of the spray then then known as a sprinkler irrigation. और ये हाई पी पर, मतलब प्रेशर पे हम अप्लाई करते हैं वाटर को, ठीक है ना, हाई हाई पी पर। मैंने स्टार्टिंग में डिस्कस भी करा था जब इरिगेशन के वो करा था कि कितने इरिगेशन में वो कैसा होता है, तो ये ध्यान रखो हाई पी पर हम अप्लाई करते हैं, ठीक है। अब इसकी एडेप्टेबिलिटी कंडीशन क्या होती है, देखो ये हर सबसे बड़ी एडवांटेजेस और इसकी एडेप्टेबल कंडीशन ये होती है कि ये हर टाइप की टोपोग्राफी के लिए है, चाहे कैसे भी टोपोग्राफी क्यों ना हो, स्टीप स्लोप हो, आप समझ रहे हो, टोपोग्राफी कैसी भी हो, आपको याद भी रहेगा। Sprinkler irrigation suitable for each kind of topography, specially for the steep slope और specially for the undulated land. आपके अंडुलेटेड लैंड क्यों ना हो, आपको वहाँ पे स्प्रिंकलर लगाने, वो अपने आप स्प्रे करते रहेंगे, तो ये मैटर नहीं करता। और चाहे स्टीप स्लोप क्यों ना हो, और हाई अगर इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी है, अगर हाई परमिएबिलिटी है, परमिएबिलिटी का मतलब क्या होता है, ये मिट्टी है, आपने अप्लाई करा, वाटर कितनी स्पीड से अंदर जाएगा। अगर ये हाई परमिएबिलिटी है तो और ज्यादा सुटेबल होता है, लो के लिए सुटेबल नहीं होता, क्योंकि इसमें क्या होगा, वाटर आएगा फिर आ-, आता रहेगा आता रहेगा, अगर इसकी परमिएबिलिटी हाई नहीं हुई तो यहाँ पे वाटर इकट्ठा हो जाएगा, और that's why suitable for the high filtration capacity के लिए। फिल्ट्रेशन को हम क्या बोलते हैं, परमिएबिलिटी बोलते हैं, आप ये समझो, ठीक है। तो ऑल टाइप ऑफ सॉइल्स के लिए बिल्कुल ठीक है। इरिगेट हाई, जब येलो सॉइल होंगे तो हमें करना ही है, ठीक है। स्टीप स्लोप के लिए मैंने पहले बता दिया है, चाहे स्टीप स्लोप क्यों ना हो, अनडुलेटेड लैंड क्यों ना हो, सबके लिए सुटेबल होता है। तो sprinkler irrigation को बहुत फेमस बोला जाता है all topography and high soil. All topography, topography के अंदर दो चीजें आती हैं, स्टीप स्लोप और अनडुलेटेड लैंड, ठीक है।
तो लिखा है अंडुलेटेड लैंड के लिए भी होता है। इरोडिबल सॉइल क्यों ना हो, उसके लिए भी सही है। फ्रॉग एंड फोस्ट, अगर यहाँ पे फ्रॉग एंड फोस्ट पड़ रहा है तो उससे भी हमें ये करेगा, प्रोटेक्शन करता है, ठीक है ना। फ्रॉग एंड फ्रोस्ट से किसकी, ये इसकी। आपने कोई भी ये लगा रखी है क्रॉप वगैरह, तो इसमें फ्रॉग एंड फ्रोस्ट होने के चांसेस होते हैं, तो इरिगेशन जो है उसको भी ठीक करता है, ठीक है। तो आपको ये सब इसकी एडेप्टेबल कंडीशन हो गई। एडवांटेजेस क्या है, अगर आप बॉर्डर इरिगेशन से कंपेयर करोगे, ठीक है ना, देखो उसमें क्या था आपका, सबसे पहले आप, सबसे पहले आप, आपका आता है ये वाला इरिगेशन, ठीक है। इस इरिगेशन में क्या होता है, आप वाटर अप्लाई कर रहे हो, अनकंट्रोल्ड इरिगेशन, आपने वाटर अप्लाई कर दिया हर जगह। फिर आपका आता है बॉर्डर इरिगेशन। बॉर्डर इरिगेशन में क्या होता है, आप कंट्रोल्ड इरिगेशन देते हो, आप स्ट्रिप बनाते हो, उसके अंदर वाटर अप्लाई करोगे, मतलब आपके पास एक कंट्रोल टाइप ऑफ इरिगेशन है, you know कि आपको वाटर कहाँ कहाँ अप्लाई करना है और कैसे अप्लाई करना है, आप उसको कंट्रोल कर पा रहे हो। लेकिन इसमें भी क्या होता है, वाटर आपका इवेपोरेशन बहुत ज्यादा हो जाता है इसमें, तो इसके कंपैरिजन में वाटर सेविंग इसकी बहुत ज्यादा होती है, water saving is more as compare to the other irrigation. लेकिन स्प्रिंकलर भी जो होता है ड्रिप इरिगेशन से कम एफिशिएंट होता है। तो सबसे ज्यादा एफिशिएंट कौन हो गया, ड्रिप, ये सबसे ज्यादा एफिशिएंट है, फिर स्प्रिंकलर है, फिर आपका ये है। तो आपको ये पता रहना चाहिए। तो आप कभी भी लिख सकते हो वाटर सेविंग के उसमें ऐसे करके, ठीक है। ये आपका सीरियल और वेजिटेबल क्रॉप के लिए यूज होता है। सबसे मेन एडवांटेज इसका होता है कि आप जैसे ये आपने स्प्रिंकलर के थ्रू आप स्प्रे कर रहे हो, आप यहीं पर नोजल में ही यहाँ पर वाटर प्लस न्यूट्रिएंट को मिक्स कर सकते हो। न्यूट्रिएंट हो गए, केमिकल्स हो गए, फर्टिलाइजर्स हो गए, यहीं पे आपने मिक्स कर दिया हेड पर ही, then आपने फिर अप्लाई करा। तो सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि केमिकल्स और फर्टिलाइजर वाटर के साथ आप अप्लाई कर सकते हो। एक तो वाटर आपका वो भी कर पा रहा है, सेव भी कर पा रहा है, ठीक है, और आप ये भी केमिकल और फर्टिलाइजर भी अप्लाई कर पा रहे हो। Works on all the topography condition, whether it is a steep slope, whether it's undulated land, whether it's a like erodible soil, और whether it's a frost condition. तो ये आपका हर जगह काम करता है। तो ये ध्यान रख लो, sprinkler works on everything, but ये लो फिल्ट्रेशन सॉइल पे काम नहीं करता बस, ठीक है, ठीक है। लिमिटेशन क्या है, देखो हाई इनिशियल इन्वेस्टमेंट चाहिए, इसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट भी हाई चाहिए और इसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट भी ज्यादा होती है। ऑपरेटिंग कॉस्ट में आपको नोजल को ऑपरेट करना है, हाई पी पे काम करता है तो इसके लिए अलग आपका होता है, तो और इन्वेस्टमेंट भी आपको हाई चाहिए होती है, लेटरल पाइप लगाने होती है, मेन लाइन लगानी होती है, सब मेन लगाना है, पंप लगाना है, तो ये दोनों बहुत बड़े रीजन होते हैं, ठीक है। दूसरा, not suitable for the fine textured soil with the low infiltration rate. If the soil is having low infiltration rate, then the water will get accumulated, especially in the sprinkler irrigation. अगर वो वाटर अंदर ही नहीं आ रहा तो वाटर यहाँ पे एक्यूमुलेट हो जाएगा। तो स्प्रिंकलर इरिगेशन जो आपका होता है लो इन्फिल्ट्रेशन के लिए सुटेबल नहीं होता, और ये सिर्फ वेजिटेबल और उसके लिए ही सुटेबल है, कहाँ गया, सीरियल एंड वेजिटेबल क्रॉप के लिए, जहाँ पे आपको मैं सपोज करो एक होती है राइस, राइस को हाई डिमांड चाहिए होता है, वाटर इसको बहुत ज्यादा चाहिए होता है, जूट और इसको दोनों को, इन दोनों क्रॉप को क्या चाहिए होता है, वाटर की डिमांड बहुत ज्यादा होती है, तब भी स्प्रिंकलर सुटेबल नहीं होता, ठीक है ना। तो अगर वाटर डिमांड ज्यादा कर रही है crop then it will not be, तो ये आपका काम नहीं चलेगा। तो ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज होता है कि it is not helpful for the high demand crop like jute and rice. Not suitable for the hot climate और हाई विंड। अगर बहुत ज्यादा विंड चल रही है, बहुत ज्यादा विंड है और बहुत ज्यादा टेम्परेचर है, तब ये सुटेबल नहीं होता। तो एक्सट्रीम कंडीशन में सुटेबल नहीं है, बट ये टोपोग्राफी कंडीशन में सुटेबल है और ये कंडीशन में सुटेबल है, आपको याद करना है तो सॉइल में। लेकिन क्लाइमेट की अगर एक्सट्रीम कंडीशन हो गई, क्लाइमेट की एक्सट्रीम कंडीशन क्या हो सकती है, टेम्परेचर ज्यादा है तब सुटेबल नहीं है, और विंड स्पीड ज्यादा चल रही है तब सुटेबल नहीं है, और अगर लो इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी है तब भी सुटेबल नहीं है, और अगर जूट एंड राइस है तब भी सुटेबल नहीं है। तो इस तरीके से अपने माइंड में पिक्चर बनानी पड़ेगी। स्प्रिंकलर को माइंड में ध्यान रखते हुए पिक्चर क्या आनी चाहिए, तो टोपोग्राफी बिल्कुल ठीक है, सॉइल बिल्कुल ठीक है, लो इन्फिल्ट्रेशन सॉइल काम नहीं करेगी, क्लाइमेट काम नहीं करेगा, जूट एंड राइस काम नहीं करेगा। तो ये सब चीजें आपको पिक्चर माइंड में नहीं होगी तो लिख नहीं पाओगे, ये याद रखना लॉन्ग टर्म में बहुत मुश्किल है। It's very difficult to remember all this point, specially in long term. So what you will have to, you will have to set a picture in your mind. Okay, the topography is fine, uh, soil is also fine, but this, uh, ये वाली कंडीशन हो गई आपकी, और ये सब जो एक्सट्रीम कंडीशन है, टेम्परेचर की हो गई, विंड स्पीड की हो गई, और आपका कॉस्ट वगैरह हो गया, ये सब आपकी अच्छी नहीं है। अच्छा, अब स्प्रिंकलर इरिगेशन बेसिकली होता क्या है, देखो इसमें क्या होता है आपका, ये आपका सोर्स है, that is your main source, ये आपकी रिवर कैनाल कुछ भी हो सकती है। यहाँ पे मैं पंप लगाऊँगा, इस पंप जो है, पंप क्या करेगा, सोर्स से वाटर सप्लाई करेगा। यहाँ पे आपकी मेन लाइन होती है, क्या होती है, ये आपकी मेन लाइन है, ये मेन लाइन है। तो पंप का काम क्या था, pump supply water from the source to main line. Pump ने यहाँ भेज दिया, अब पंप मेन लाइन जो होगा इससे आपका वाटर इंटेक करेगा पंप के थ्रू, पंप से इसमें, इसमें आ रहा है वाटर। अब या तो इसमें सब मेन हो भी सकती है, कई जगह सब मेन होती है। सब मेन का मतलब होता है एक और लाइन होती है, ये मेन के आगे ये सब मेन लगी होती है, फिर आपके लेटरल्स लगे होते हैं, लेकिन जनरली इसमें सब मेन होती नहीं है, तो डायरेक्ट यहाँ पर लेटरल्स लगे होते हैं। ये इन लेटरल के ऊपर आपका स्प्रिंकलर लगा होता है। स्प्रिंकलर का मतलब क्या होता है, नोजल, ये, ये जिसके थ्रू आपका वाटर जो है स्प्रे होगा। तो ये आपका बेसिक डायग्राम होता है। मतलब आपका सोर्स के थ्रू वाटर आया, पंपिंग सिस्टम ने आपका ये वाटर को जो है मेन लाइन में पंप कर दिया। इस मेन लाइन है, ये मेन लाइन है, समझ पा रहे हो, ये आपकी ये वाली, सॉरी ये मेन लाइन है, this is your main line.
सही से नहीं बनी, ये मेन लाइन है आपकी। यहाँ से वाटर आ रहा है, फिर आपका वाटर यहाँ पे जा रहा है मेन लाइन में, फिर आपका वाटर जो है यहाँ से यहाँ लेटरल में फ्लो कर रहा है, फिर लेटरल से स्प्रिंकलर में गया और ये ऐसे ऐसे इरिगेट हुआ। ये आपकी इसकी बेसिक फंक्शन होती है। ये रहा अच्छा डायग्राम, ये रहा सर सोर्स, ये आपका पंप है, पंप ने आपका स्ट्रीम को आपको मेन लाइन में भेजा, ये आपकी मेन लाइन है, ये आपकी मेन लाइन है, that is your main line, लिखा भी है मेन लाइन। यहाँ पे आपके लेटरल्स लगे होते हैं बहुत ज्यादा, लेटरल्स क्या होते हैं, ये, ये लेटरल्स हो गए, लेटरल के ऊपर नोजल लगे होते हैं ऐसे, ये, ये लेटरल के, अगर थ्री डी में देखोगे तो ऐसे नोजल लगे हैं, this is your nozzle system. और ये वाटर जो है ऐसे स्प्रे करेंगे, ऐसे, ये ऐसे वाटर जो है अपने चारों ओर स्प्रे करते हैं। तो ये इसका बेसिक सिस्टम है, ठीक है। अब आपको ध्यान रखना है, आपसे कंपोनेंट पूछा है तो आप लिख सकते हो, उसको एक्सप्लेन करना बहुत आसान है। पंपिंग यूनिट को एक्सप्लेन कर दो, sir it takes water from the source and it supply the water to the main line, ठीक है। अब हम सेंट्रीफ्यूगल पंप यूज करते हैं हायर डिस्टेंस के लिए, ये वाला पंप यूज करते हैं लो डिस्टेंस के लिए। और अगर हमें बहुत ज्यादा पी चाहिए, मतलब बिल्कुल स्पीड में आपको सप्लाई करना है, तो आप बूस्टर पंप भी यूज कर सकते हो। तो आप ये भी लिख सकते हो, क्योंकि पूछा जाता है कि लेआउट बनाओ बेसिक sprinkler irrigation सिस्टम का, तो आप ऐसा डायग्राम बना देना वहां पर और कंपोनेंट को एक्सप्लेन कर दो। तो मेन लाइन क्या होती है, main line it takes water from the pumping unit and supply water to the laterals को सप्लाई करती है। पंपिंग मेन लाइन जो होती है ये हाई डेंसिटी पीई की बनी होती है, दैट इज पॉलीएथिलीन की, ठीक है, ये आप पढ़ सकते हो। ये आपका पंप टू सब मेन करेगी, राइट, ये पंप से वाटर लेगी और, अ, सब मेन में, अगर सब मेन नहीं है तो लेटरल को डायरेक्ट सप्लाई करेगी, तो सब मेन स्लैश लेटरल कर लो, ठीक है। सब मेन के बारे में बात करें, सब मेन हो भी सकती है, लिखा भी है मे बी और मे नॉट, ये हो भी सकती है, सिस्टम में जनरली नहीं होती, ड्रिप इरिगेशन सिस्टम में ही होती है, जनरली इसको प्रोवाइड नहीं करते क्योंकि एक्स्ट्रा कॉस्ट आ जाती है। अदरवाइज क्या होगा, ये मेन लाइन आ रही है तो पहले एक सब मेन होगी, उसके थ्रू फिर लेटरल अटैच होंगे। यहाँ पे सब मेन है नहीं, डायरेक्ट ये मेन लाइन आ रही है, ये आपका पंप हो गया, दैट इज पंप, ये आपकी मेन लाइन है, यहाँ पे कोई सब मेन ना हो गया, डायरेक्ट लेटरल है यहाँ पर ये, ठीक है। लेटरल क्या करते हैं, लेटरल आपका यही डायरेक्ट लिख सकते हो मेन, या ये ले, ये आपकी मेन लाइन है, मेन लाइन से पानी लेके आपके नोजल्स को देंगे, ठीक है, मेन से या फिर सब मेन से, जो भी आपकी लगी होगी, टू इंडिविजुअल हेड को देंगे। सबसे मेन बात है, the laterals are installed across the slope, ये बहुत मेन है, ओरिएंटेशन पूछा जाता है बहुत बार। तो लेटरल्स का आपको ओरिएंटेशन से आप हर एक चीज करोगे, the lateral will be installed, अगर आपकी स्लोप मान लो इस डायरेक्शन में है तो आपके लेटरल क्या रहेंगे, अक्रॉस द स्लोप रहेंगे, ये रहेगा across the slope along the contour, ये अलोंग द कंटूर रहेंगे। अच्छा, ये भी एच डी पी ई के बने होते हैं, ये पूछा था किस मटेरियल के बने होते हैं, हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन।
और अगर मान लो मल्टीपल है, लेटरल आपको बहुत सारे प्रोवाइड करने हैं, ऐसे बहुत सारे लेटरल प्रोवाइड करने हैं, तो उनका डायमीटर जो है टू मीटर से कम रखना। ये जो इनका ये लेटरल पाइप होंगे, ऐसे ये पाइप है पूरा, तो इनका डायमीटर क्या रखना, टू मीटर से कम रखना। तो हमेशा ध्यान रखो lateral is installed across the slope, if the slope in the direction, lateral आपके यहाँ पर होंगे और उनका डायमीटर जो होगा दो मीटर से कम होगा। तो ये बेसिक कंपोनेंट है, और भी कंपोनेंट होते हैं। ये आपका नोजल को पूरा डिस्क्राइब कर सकते हो, ये आपका राइजर लगा होता है उसको डिस्क्राइब कर सकते हो। मतलब इतने सारे कंपोनेंट हैं कि मत पूछो। ये स्प्रिंकलर हेड है, इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, फ्लो कंट्रोल वॉल्व है, बहुत सारी वॉल्व यूज होती हैं। आपको बताया मैं वॉल्व को एक्सप्लेन नहीं करूंगा, लेकिन अगर आपसे एग्जामिनर पूछे तो एक्सप्लेन कर दिया फिर एक दो को, लाइक इसको तो एक्सप्लेन करना ही है क्योंकि इसी के तो नंबर है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, this component है वेरी इंपॉर्टेंट। इसको अगर आप टाइम मिले तो एक्सप्लेन कर देना, वरना आप नाम लिख सकते हो। लाइक एनआरवी वॉल्व हो गई, आपकी वैक्यूम कंट्रोल वॉल्व हो गई, आपकी फ्लो कंट्रोल वॉल्व हो गई, एआरवी वॉल्व हो गई, सारी वॉल्व को यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये आपके कंपोनेंट्स हो गए। अब आपको पूछा जाता है, अब देखो हो क्या रहा है बेसिकली यहाँ पर। देखो अभी क्या था सर, ये आपका सोर्स था, ये आपका पंप लगा हुआ था, पंप से आपका मेन लाइन आई थी, that is your main line, फिर आपके लेटरल्स लगे हुए थे। अब हम इसको जो है मेन लाइन को ऐसे दिखा रहा हूं मैं, अब ये आपकी मेन लाइन है, ये मेन लाइन है, लेटरल्स आपके ऐसे लगे। हम, हम जब भी क्वेश्चन या कुछ भी सॉल्व करेंगे डिजाइन वगैरह तो हम ऐसे ही बनाते हैं अपना कि हाँ भाई यहाँ पंप वगैरह लगा होगा, मतलब है ना डायग्राम को घुमा दिया है थोड़ा सा ना। ये मेन लाइन है, वाटर आ रहा है, मेन लाइन है, फिर आपका वाटर जो है यहाँ पे आ रहा है और इसके ऊपर आपके ये लगे हैं, स्प्रिंकलर लगे हैं, नोजल। अब इसमें होता है देखो टोटल कैपेसिटी निकालनी है सिस्टम की, हमें ओवरऑल कैपेसिटी निकालनी है स्प्रिंकलर सिस्टम की। तो इसके तीन मेथड होते हैं। क्या होते हैं तीन मेथड? बहुत आसान है। ये आपकी होती है एस एम, इसको बोलते हैं स्पेसिंग अलोंग मेन लाइन। ये जो सबस्क्रिप्ट में लिखा है ना एम, ये एम दिखाता है किसके डायरेक्शन के अलोंग है, along, A L O N G. तो spacing along the main line है, राइट। या फिर ये बोल सकते हो लेटरल्स के बीच के स्पेसिंग है, क्योंकि ये क्या आपके लेटरल्स हैं, इनको और या तो बोल सकते हो तो spacing along the main line, तो कंफ्यूज मत होना क्वेश्चन में। या फिर ये क्वेश्चन में लिखा होता है स्पेसिंग बिटवीन लेटरल्स, तो वो एक ही बात है। एक आपका होता है एस एल, एस एल क्या होता है? स्पेसिंग अलोंग लेटरल। जो हमने सबस्क्रिप्ट दिया है ना वो अलोंग में दिया है, अलोंग। अब लेटरल पे क्या लगे होते हैं? स्प्रिंकलर्स लगे होते हैं, तो इसलिए इसको बोला जाता है स्पेसिंग बिटवीन स्प्रिंकलर्स। यही तो एक ही बात हुई, ये रहा, है ना। तो ये आपका सपोज करो एक नोजल यहाँ लगा है, फिर एक नोजल यहाँ लगा, तो ये भी एस एस होगी, ये सॉरी एस एल होगी, ये भी एस एल होगी, ये एक नोजल यहाँ लगा है, ये एक नोजल यहाँ लगा है, ऐसे करके। तो अब ये नोजल जो है, ये आपका नोजल, ये, ये आपका एस एम एरिया हो गया, एस एल एरिया हो गया, तो ये एक नोजल जो है इतना एरिया कवर करता है, कितना? S L into S M, that is a one nozzle जो इतना एरिया करेगा कवर।
ठीक है। अब ये किसी एप्लीकेशन रेट से अप्लाई कर रहा होगा, सपोज करो इसका एप्लीकेशन रेट आई है, तो एक नोजल की, सिंगल नोजल की कैपेसिटी कितनी हो गई, discharge rate sir S L into S M area cover कर रहा है और आई इसका एप्लीकेशन रेट है। आपको पिक्चर समझ में आई है? जब तक पिक्चर समझ में नहीं आएगी तो कुछ होगा नहीं। मतलब सर ये आपका मेन लाइन आ रही थी, ये लेटरल्स लगे हैं, अब इनके बीच की स्पेसिंग जो होती है एस एम होती है सबके दो लेटरल के बीच में, या फिर बोलते हैं spacing along the main line. Nozzle लगे हैं आप यहाँ पे, ये नोजल है, फिर ये नोजल है, इनके बीच में स्पेसिंग एस एल होगी, ये सब स्पेसिंग एस एल होगी। मैं अगर ये एरिया लूं स्टार्टिंग वाला, ये this area is that is, ये आपका एस एल है और ये आपका एस एम है, मतलब जो नोजल के बीच में, तो एक नोजल जो है S L into S M area cover करता है ये, और आई उसका एप्लीकेशन रेट है, एप्लीकेशन रेट किसी ना किसी रेट से तो वाटर फेंक रहा होगा, तो इंडिविजुअल नोजल का डिस्चार्ज कितना हो गया, ये हो गया। टोटल नोजल कितने होते हैं जनरली हम दो लेटरल, क्वेश्चन में मैक्सिमम में आपको दो लेटरल गिवन होते हैं, टू लेटरल। तो आप सपोज करो मान लो इसमें एन स्प्रिंकलर लगे हैं एक लेटरल में, तो टोटल स्प्रिंकलर कितने हो जाएंगे, टू एन हो जाएंगे। तो two N into that is a Q in single nozzle, S L into S M into I, ये आपकी टोटल नोजल की टोटल स्प्रिंकलर की कैपेसिटी होती है। The two N is the number of the nozzle, the total number of the nozzle installed in the two lateral, क्योंकि जनरली मिनिमम आपके टू रखे आते हैं। तो इस तरीके से जो हम सिस्टम को डिजाइन करते हैं, तो दो आपके होंगे तो सिस्टम कैपेसिटी आप यहां से निकाल लोगे। तो आपको सिस्टम कैपेसिटी निकालनी आ गई। एक तो सर हो गया formula simple, two N S L S M I application rate, that is I is application rate, that is S L spacing along lateral, ये अलोंग एल का मतलब लेटरल, लेकिन आपको दिमाग, दिमाग रखना है ये मेन लाइन आ रही होगी सर ऐसे करके, यहाँ नोजल होगा, यहाँ नोजल होगा, तो ये आपकी एस एल है, ये जिसको मैं स्पेसिंग बिटवीन स्प्रिंकलर ही बोल सकता हूँ, ये एक ही बात है, या फिर spacing between sprinkler. S M क्या है sir, spacing along main line. अब मेन लाइन के, मेन लाइन पे क्या लगे होते हैं, लेटरल लगे होते हैं, तो मैं यही बोल सकता हूँ एस एम ये रही, तो ये आपका एक एरिया कवर करता है एस एम, ये इतना area, this one area will be covered by the one sprinkler. ये तो हो जाएगी spacing along main line, along main line, या फिर ये अलोंग मेन लाइन है या फिर बिटवीन लेटरल्स है। ये रहा आपके पास, ये आ गया। एक तरीका ये रहा। सेकंड तरीका क्या है, आपको सपोज करो इस एरिया में आपको अप्लाई करना है, स्प्रिंकलर इरिगेशन लगाना है, you will have to install the sprinkler irrigation system into this area. So how you can calculate the capacity? अगर आपको एरिया पता है और डेप्थ ऑफ वाटर पता है तो टोटल वॉल्यूम आपको पता लग जाएगा। डिवाइड बाई ये टोटल वॉल्यूम मैं कितने डेज में अप्लाई करूंगा, that is the frequency, how many days that you will apply this much of the water, right, that is the frequency, number of days जिसको बोलते हैं। एक दिन में मैं कितने घंटे काम कर रहा हूं, that is are, ये है आपका आवर्स पर डे और ये है नंबर ऑफ डे, तो टोटल आवर्स दिखा जाएगा, right, divide by the application efficiency E A. ये आपकी टोटल सिस्टम कैपेसिटी होती है, बहुत आसान है। बट कैपेसिटी क्या होती है, volume divide by time. What is the volume? The volume is the area and the depth of the water. Suppose करो आपको इतनी डेप्थ में जो है वाटर अप्लाई करना है, थ्री डी में सोचो तो, लैंड में। तो आपको टोटल टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा? Area into D W divide by कितने डेज़ में अप्लाई करना है? सर सपोज़ करो छह दिन में अप्लाई करना है और हर दिन आप तीन घंटे काम करते हो तो अठारह घंटे काम करोगे ना तो यही दिखा रहा है एफ़ इंटू एच और डिवाइड बाई कुछ लॉसेस होंगे तो एप्लीकेशन एफिशिएंसी डिवाइड करोगे तो ये आपकी टोटल सिस्टम कैपेसिटी आ जाएगी। तो दूसरा मेथड हो गया। तीसरा मेथड क्या होता है क्यू निकालने का? सपोज़ करो ये नोजल लगा, यही वाला जो हमने यहाँ पे लगाया था। अब मैं ना एस एल मतलब it is very difficult to measure S and the S L and the S M S L and S M is very difficult to measure in the field आपको फ़ील्ड में आना पड़ेगा। लेकिन सपोज़ करो मुझे ये नोजल जो स्प्रे कर रहा है, मुझे उसी के स्पेसिफिकेशन बताओ। लाइक मुझे ये बताओ इसका ये कितना है डी कितना है और इसकी वेलोसिटी कितनी है। ठीक है? आप सपोज़ करो, आप देखो नोजल को ये एज्यूम करो नोजल का। ये नोजल आपको किसी डिस्चार्ज से स्मॉल क्यू डिस्चार्ज से करता है राइट तो स्मॉल क्यू डिस्चार्ज किसकी को होगा एरिया इंटू वेलोसिटी के। एरिया क्या हो जाएगा? नोजल का अगर डायमीटर डी है तो एरिया आपका हो जाएगा pi by four D square velocity क्या होती है? जितना इसका प्रेशर हेड होगा, वो वेलोसिटी में कन्वर्ट हो जाएगा प्रेशर हेड समझ लो एच है तो वेलोसिटी क्या होगी? रूट टू जी एच के इक्वल तो अगर मुझे नोजल के स्पेसिफिकेशन पता है तो मैं यहाँ से भी डिस्चार्ज निकाल सकता हूँ। But we will do we will calculate the individual nodal discharge that is a pi by four D square it is area into velocity that is nothing that is area into velocity and we multiply by the number of nozzle जो होंगे नंबर ऑफ़ नोजल से number of nozzle two N होते हैं। तो यहाँ से भी आप स्प्रिंकलर सिस्टम की कैपेसिटी निकाल सकते हो पूरी। The capacity is a whole sprinkler system capacity कभी कभी एक ही स्प्रिंकलर ये आपका स्प्रिंकलर होता है। नोजल होता है, इसे स्प्रे होगा। यहाँ पे कभी कभी एक में ही दो लगे होते हैं। आप समझ रहे हो? ऐसे बाज़ार में आते हैं, इसमें दो लगे होते हैं एक में ही। तो उनका एरिया कितना हो जाएगा? तो उनका निकालोगे तो कैसे निकलेगा? तो क्यू उनका होता है Q one plus Q two तो वो आपको हो जाएगा pi by four D square generally diameter same होता है तो root two G H one plus root two G H two ये यहीं से आया बेसिक है बहुत। अगर आपके एक ही स्प्रिंकलर में नोजल जो है दो लगे होते हैं तो कभी भी आप फॉर्मूला किताब में देखते हो D one plus D two square कर देते हैं वो। देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा कैसे होता है चीज़ें। डी स्क्वायर थोड़ी कॉमन ले लेते हैं root two G H one या फिर देख लेंगे कैसे होता है अलग अलग डायमीटर के होंगे अलग अलग हेड का होगा तो देखना पड़ेगा। मतलब basically Q one plus Q two करना है आपको। तो इस तरीके से आप जो है sprinkler irrigation system की कैपेसिटी ये देखो डायग्राम बना रखा है, ये मेन लाइन है मेन लाइन के स्पेसिंग एस एम है, फिर ये एस एल है। सिंपल है। कैपेसिटी निकालने का फॉर्मूला ये रहा that is two N S L into S M into I capacity निकालने का एक और फॉर्मूला ये रहा area into D W divide by F H E और एक ये रहा two N into Q the Q can be the single type nozzle और ये डबल टाइप नोजल हाँ ये ध्यान रखना, ये आपका एक्चुअल डिस्चार्ज का होता है theoretical discharge into the CD तो जो आपको सीडी थ्योरेटिकल निकलता है एरिया इंटू वेलोसिटी से, जो हमने pi by four D square into root two G S से निकाला था। तो इसमें सीडी से मल्टीप्लाई करोगे तब एक्चुअल मिलेगा तो फॉर्मूले में सीडी भी आता है।
ठीक है? तो आपके इस तरीके के सिंपल फॉर्मूला होते हैं। तो for the capacity you are having the three formulas for for calculating the sprinkler system capacity. अगर आप या तो आपके पास ये स्पेसिफिकेशन हो, देखो लैंड की स्पेसिफिकेशन है तो आप ये लगाओगे, लाइक आपको एरिया पता है, डेप्थ ऑफ वाटर पता है, फ्रीक्वेंसी पता है, टाइम पता है। अगर मेरे पास स्प्रिंकलर की जो मैंने इंस्टॉल करा है सिस्टम, मुझे उसके स्पेसिफिकेशन पता है, लेटरल की स्पेसिंग क्या है, अलोंग मेन की स्पेसिंग क्या है, ये सब। अगर मुझे नोजल की स्पेसिफिकेशन पता है तो मैं ये लगाऊँगा। तो whatever the information you are having you will calculate the capacity from that. आगे बढ़ते हैं, एक पूछे आता है स्प्रिंकलर इरिगेशन यूनिफॉर्मिटी क्या होती है। बहुत ही आसान है। सपोज करो आप आपने ये स्प्रिंकलर लगाया, ये ये स्प्रिंकलर लगाया, ये स्प्रिंकलर लगाया, ये स्प्रिंकलर लगाया, ये स्प्रिंकलर लगाया, इसने ऐसे वाटर को करा और आपने डेप्थ को मेजर करा, कितनी डेप्थ तक इसने वाटर को करा है। इसने डी वन डेप्थ करी, इसने डी टू करी, डी थ्री करी, डी फोर करी, डी फाइव डेप्थ इसने करा वाटर अप्लाई, राइट। अगर आप डेप्थ में वाटर को मेजर कर रहे हो। अब हमें देखना है इनकी डेप्थ में यूनिफॉर्मिटी कितनी है। तो आपकी यूनिफॉर्मिटी का सिंपल सिंपल फॉर्मूला होता है one minus average deviation divide by the average depth into hundred. But deviation को हम एक्स बार से दिखाते हैं, इसमें जिससे मर्जी दिखा दो, इसे वेरिएबल है। डेविएशन क्या हो जाएगा, आप इनकी मीन डेप्थ निकालो, हर किसी का डेविएशन निकाल लो, मोड में निकालना बस, डीएम। मीन डेप्थ क्या हो जाएगी, D one plus D two plus D three plus D four plus D five divide by five. तो डी बार को हमने क्या दिखा रहा है, मीन डेप्थ से। एक्स बार क्या है, आपका डेविएशन है, it is average deviation. आपने इससे डेविएशन निकाला, इससे डेविएशन निकाला, इससे डेविएशन, डेविएशन, इन, इन पांचों को सम करके डिवाइड बाई फाइव कर दिया। तो जनरली इस फॉर्मूले को हम लिखते हैं ऐसे। अब देखो इसके फॉर्मूले को कैसे लिखा जाता है, बस लिखने का तरीका तो वही है, एवरेज डेविएशन, डेविएशन के ऊपर बार लगा हुआ है एवरेज डेप्थ, ये average deviation divide by average depth है, लिखा भी है X bar divide by the D bar. How you will calculate the X bar, but is X bar, it is average deviation, it's a summation of all the deviation divide by the total number of the observation. ये सॉरी एन, एन आपकी total number of the observation है। एम क्या है, एम को हम एवरेज डेप्थ से दिखाते हैं। तो जनरली अगर आप एम एन से दिखाओगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि बुक में जनरली एम एन से दिखा रखा था। The M is nothing, M is D bar, the average depth, and the X bar is X total X by N, right. आपने सभी डेविएशन निकाला, उसको सम करा बाई एन करा, तो ये एक्स बाई एन ही एक्स बार है और एम आपका डी बार है। तो ये वही दिखा रखा है uniformity coefficient, to check the uniformity in the application given by the Christianian scientist. ये साइंटिस्ट ने इसको इक्वेशन को दिया था, दिस इज द इक्वेशन। आपको सिर्फ ये याद करके आना है X bar by D bar. X bar को आप वहां पर लिख सकते हो, that is a sigma X divide by the total number of the observation, right. Sigma X को आप फिर आप एक्स से दिखा रख, दिखा सकते हो if you want to. X आपका सिग्मा एक्स आई है, इट्स अ लिखा भी है यहाँ पे summation of all the deviation from the individual sprinkler. ये समेशन है भाई, क्या बच्चों वाली चीजें हैं बताओ।
टाइप ऑफ स्प्रिंकलर सिस्टम, अब आपका टाइप जो होता है स्प्रिंकलर सिस्टम का जनरली आपका दो वे में क्लासीफाई होता है। एक आपका होता है परफोरेटेड टाइप का, तो इसमें कुछ भी नहीं होता, ये मेन लाइन आ रही होती है, लेटरल्स ये आ रहे हैं, मेन लाइन ये रही है आपकी, लेटरल्स ये रहे, लेटरल्स के ऊपर हम होल कर देते हैं, छिद्र। आपने ये होल कर दिया तो लेटरल से आपका पानी जो है अप्लाई होगा, मतलब we have क्या करा आपने, होल जो है लेटरल से ऊपर कर दिए हैं, तो holes in this lateral and आपका ये हो गया। रोटेटिंग स्प्रिंकलर में क्या होता है, आपने लेटरल्स के ऊपर, ये आपकी मेन लाइन आ रही होगी, that is your main line, यहाँ से आपके लेटरल्स आ रहा होगा, लेटरल्स के ऊपर आप रोटेटिंग स्प्रिंकलर लगाते हो ऐसे, तो वो चारों डायरेक्शन में जो वाटर को स्प्रे करते हैं। अगर उसको देखोगे स्प्रे ऐसे होता है चारों डायरेक्शन में, ऐसे आपका उसका स्प्रे हो रहा होता है ये, तो ये आपका ये होता है, ठीक है। तो इसमें आपके रिवॉल्विंग टाइप नोजल लगे होते हैं, नोजल रिवॉल्व कर रहे हैं 360 डिग्री पे, इस तरीके का होता है। तो परफोरेटर में, ठीक है। तो अभी देखो हमने आपके टाइप पढ़े थे, आपके दो टाइप के आपका होता है स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम। अगर आप पूरा देखोगे तो आपका जनरली जो है दो टाइप में डिवाइड होता है, परफोरेटेड टाइप और आपका rotating head type. Rotating head में आपका लो प्रेशर रहता है, मैंने बताया था रोटेटिंग वो लगी होती है, पॉइंट फाइव से two point five K G centimetre square की रेंज होती है। ये आपका देखो रोटेटिंग हेड जो होता है आपका पाँच टाइप में फर्दर क्लासिफिकेशन होता है, वैसे कभी पूछा नहीं गया लेकिन आप फिर भी याद कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत आसान भी है याद करने का। पहला आपका क्या होता है, देखो जब भी हम किसी सिस्टम को क्लासीफाई कर रहे हैं ना इसमें, तो देखो हमारा बस ये कंसर्न होता है कि अगर मैंने सिस्टम यहाँ पे इंस्टॉल करा कोई भी, सपोज ये installed irrigation system in a one place, अगर उसको आप यहाँ से यहाँ मूव करना चाहते हो तो वो मूव हो पाएगा या नहीं, इसी के हिसाब से हम क्लासीफाई कर रहे हैं। तो जनरली हम बोलते हैं पोर्टेबल है। पोर्टेबल मतलब होता है कि वो इतना छोटा है या फिर इतना ईजी है कि वो एक स्थान से दूसरे स्थान में मूव हो जाएगा, तो ईजिली ट्रांसपोर्टेड में आपका आ जाएगा ये। तो इसका मतलब होता है कि पूरा आपका सिस्टम अगर आपने एक साइड इंस्टॉल करा है और अगर आपको कुछ टाइम बाद जो है उसे मूव करना है तो वो ईजिली मूव हो जाएगा। तो ये सेमी पोर्टेबल में आपका कुछ पार्ट्स मूव हो पाएँगे और कुछ पार्ट्स नहीं हो पाएँगे। सेमी, अब देखो ये तो हो गया पोर्टेबल और सेमी पोर्टेबल, ठीक है, ये तो आसान हो गया। अब आपका होता है या तो स्थायी होगा that is permanent system, या फिर सेमी परमानेंट होगा। सेमी परमानेंट और परमानेंट, इन दोनों में डिफरेंस है। परमानेंट और इसमें देखो इसका मतलब क्या है कि एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा पाएगा। परमानेंट का मतलब है कि वो जो, जो हमने सिस्टम इंस्टॉल करा है डेट अगर आपने एक बार इंस्टॉल कर दिया तो उसकी लाइफ बहुत ज्यादा होगी, वो मूव तो कर ही नहीं रहा है but it's like the life long. और सेमी परमानेंट होता है आपका कुछ टाइम तक रहेगा, टेम्पररी टाइप का। तो आप इस तरीके से कर सकते हो। और आपका होता है ये, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो ज्यादा पढ़ लेना खुद से, मैंने इसलिए डिस्कस नहीं करा, अदरवाइज कोर्स बहुत लेंदी हो जाएगा। जस्ट आपको नाम भी देखो, पेपर में भी क्या होगा, आप नाम ही लिख पाओगे, एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे वहां पर। यहाँ पे टेबल बना दोगे ज्यादा से ज्यादा, कितना टाइम होता है एक क्वेश्चन के लिए, एक क्वेश्चन के लिए आपके ज्यादा टाइम थोड़ी ना होता है। वहाँ पे टेबल बना दोगे, सर ये मूवेबल है, not movable है, ये लॉन्ग लाइफ लॉन्ग के लिए है, थोड़ा थोड़ा लिख दोगे चीजें। तो आप इसी तरीके से आप टेबल बना के याद करना ज़्यादा चीजें आसान रहे, ठीक है।
अब हम पढ़ते हैं आपका, अगर आपको स्प्रिंकलर सिस्टम किसी भी जगह पे इंस्टॉल करना है, डिजाइन आप कैसे करोगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये IFS के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। देखो अगर आप किसी भी सिस्टम का मेन डिजाइन कर रहे हो ना, सबसे पहले आपका हो जाएगा कि आप उसकी बेसिक प्लानिंग कैसे करो। तो मैं उसको बोल रहा हूँ प्लानिंग, पहला आपका हो गया प्लानिंग। जब आपने प्लानिंग कर ली फिर उसका आप बेसिक डिजाइन करोगे, आपको तीनों स्टेप लिखने हैं और लास्ट में आपको उसका हाइड्रोलिक डिजाइन करोगे। प्लानिंग में क्या है, आप देखोगे कि आपके पास कौन-कौन से, अ, रिसोर्स कौन से हैं, कितना वाटर आपको अप्लाई करना है, कितने दिन के लिए अप्लाई करना है, फ्रीक्वेंसी क्या है, डेप्थ ऑफ वाटर एप्लीकेशन क्या है, एप्लीकेशन रेट क्या है। You will like you will collect the inputs, मैं बोलूंगा इनपुट्स, और आपने ऑब्जेक्टिव डिफाइन करोगे वहां पर। You are defining the planning में क्या होगा, आप इन्वेंट्री बनाओगे इसकी कि रिसोर्स जो आपके पास अवेलेबल है उसकी एक लिस्ट बनाओगे इन्वेंट्री की। अच्छा ये आपके हैं, क्लाइमेट कंडीशन कैसी है, डेप्थ ऑफ इरिगेशन क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन क्या है, एप्लीकेशन रेट क्या है और ओरिएंटेशन कैसा है, लेटरल का जो भी आप रखोगे। तो यहाँ पे छह के छह चीजें रहनी चाहिए। इन्वेंट्री रिसोर्सेज में आप देखोगे कि कौन सा सिस्टम आपको करना है, लैंड कितना है, साइज कितना है, अवेलेबिलिटी, क्लाइमेट कंडीशन है, you will take the precipitation, rainfall data, depth of irrigation, यहाँ पे आप फॉर्मूला लिख देना डेप्थ ऑफ इरिगेशन का, field capacity minus wilting point by hundred into rho S by rho W into this depth of root zone, ऐसे करके लिख देना, ठीक है। फिर यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन का ही फॉर्मूला लिख देना, D W divide by consumptive use, ये तो ज-, ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्मूले ही लिखो क्योंकि फोर ही वो दिखेंगे। एप्लीकेशन रेट आई होता है जो हम स्प्रिंकलर में करते हैं, टू एन, अभी हम आगे पढ़ेंगे, Q S L into S M into I by this, ठीक। तो ये फॉर्मूले लिख दिए हर जगह, मैं फॉर्मूले बता दे रहा हूँ कौन कौन से लिखने हैं आपको, ऐसे ही अपना आंसर लिखना है। अगर आप ऐसे तीन, तीन स्टेप बना दोगे ना ऊपर, प्लानिंग ये, बेसिक डिजाइन ये, तो ये तो आपका जस्ट आपका ये एक ही पैराग्राफ में पूरा हो जाना चाहिए। अगर आपका पेज इतना बड़ा है तो ये एक पैराग्राफ में तीनों चीजें लिख दी, प्लानिंग ये करके, क्योंकि यहाँ पे आपको बेसिक डिजाइन करना है। फिर बेसिक डिजाइन में आपको एस एल निकालना होता है, एस एम निकालना होता है, तो पूरा डिस्कस करेंगे। फिर हाइड्रोलिक डिजाइन में आपको लेटरल का साइज, मेन का साइज, ये सब निकालने होते हैं। तो जो मेन फॉर्मुलेज जो है टीचर को दिखने चाहिए, अभी हम आगे पढ़ेंगे, तो वो फॉर्मुले जो है वो आपको टीचर को दिखने चाहिए कंप्लीट, ठीक है। तो अभी हम आके बेसिक डिजाइन और हाइड्रोलिक डिजाइन को पूरा पढ़ते हैं। तो सबसे पहले क्या लिखोगे, क्वेश्चन आएगा डिजाइनिंग में, सर प्लानिंग, प्लानिंग में छह स्टेप लिख दिए बिल्कुल बिल्कुल ऊपर देखते ही, फिर आपका बेसिक डिजाइन और फिर आपका हाइड्रोलिक डिजाइन, एक अच्छा आंसर इससे हो जाएगा आपका प्रिपेयर, ठीक है। आपके होल्स हो गए और आपका ये हो गया। डिजाइन पूछे आता है, डिजाइन कैसे करोगे, राइट द डिजाइन स्टेप्स। देखो डिजाइन में आपका करना तो बहुत आसान है, म, अम, कस-, वो भी है। डिजाइन में इसकी दो चीजें होती हैं, एक होता है आपका बेसिक डिजाइन। बेसिक डिजाइन में क्या करते हो आप, स्पेसिंग निकालते हो लेटरल के बीच में, स्प्रिंकलर के बीच में, along the main line, discharge निकालते हो और टोटल ये निकालते हो, ठीक है, कितनी आपको वो चाहिए, इनपुट चाहिए। तो ये आपका होता है बेसिक डिजाइन। और दूसरा आपका होता है hydraulic design. In the hydraulic design you will design the main line कि डायमीटर कितना होगा मेन लाइन के पाइप का, लेटरल के पाइप का डायमीटर कितना होगा, लेंथ कितनी होगी, फ्रिक्शन हेड लॉस कितने होंगे। तो in the, the main thing is the head loss and the diameter. आप उनके जो कंपोनेंट्स होते हैं उनको डिजाइन करते हो। इन द बेसिक चीज are design, the S L and the S M and Q and the power, ये हम डिस्कस करेंगे। अगर मान लो आपके पास टाइम कम है, मैं पूरा पढ़ाऊँगा अभी कि बेसिक डिजाइन क्या होता है ये सब, but if you are having a very short period of time, आपके पास टाइम कम और स्प्रिंकलर डिजाइन का क्वेश्चन आया आठ दस नंबर में आईएफएस में, तो आपको मेन कौन कौन से फॉर्मूले वहाँ पे हाईलाइट करने हैं। ये जैसे मैंने आंसर दिया है कि आप अपना आंसर जो है शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हो वहाँ पर। अगर आपने ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला, ये, ये, ये फॉर्मूले लिख दिए, ये फॉर्मूले मतलब ये आपको याद रहेगा क्योंकि बहुत सारे फॉर्मूले हैं, आप सारे फॉर्मूले याद करके आओगे तो इम्पॉसिबल हो जाएगा, तो इम्पॉसिबल है सारे फॉर्मूले याद करके आना। आपको वही फॉर्मूले याद करके आना है जो आप लिख सकते हो पेपर में। सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला दिस वन, ये वाला दिस वन, दिस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डेप्थ ऑफ इरिगेशन चौथा, पांचवा और ये वाला, और एक डायग्राम इसका, किसका हेड लॉस का डायग्राम क्या होता है वो। तो आपको देखो कंफ्यूज हो जाओगे कि बहुत लेंथी क्वेश्चन है, इट्स वेरी लेंथी क्वेश्चन। पहले आपको बेसिक डिजाइन कवर करोगे वो दो पेज में होगा, हाइड्रोलिक डिजाइन आपका चार पेज का डिजाइन है, तो छह पेज में ना अपना आंसर लिख सकते हो। एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं, तो आप अपना जो है शॉर्ट में आंसर लिखना, पहले पढ़ लो कि होता क्या है। बेसिक डिजाइन पढ़ते हैं पहले। बेसिक डिजाइन में आपके सात स्टेप होते हैं। बेसिक डिजाइन फर्स्ट ईयर, अ, आपका हम बेसिक डिजाइन पढ़ रहे हैं, फिर हम हाइड्रोलिक डिजाइन पढ़ेंगे। देखो आपको सपोज करो ये एरिया है, आपको गवर्नमेंट ने ये एरिया दे दिया, सपोज द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने बोला that you will have to install the, आप कहानी की तरह सुन लो आपको याद हो जाएगा कि हो क्या रहा है इसमें। आपको यहाँ पे इरिगेशन सिस्टम जो है इंस्टॉल करना है, स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम। अपने कहा यार ये एरिया है, अब मैं कैसे मेजर करूँ, तो सबसे पहले आपको होता है कि यहाँ पे क्रॉप लगी होगी, आपके दिमाग में आएगा कि क्रॉप को कितना वाटर चाहिए, how much water is required by the crop. So what you will measure, you will measure the evapotranspiration. आपने अगर इस क्रॉप का इवेपोट्रांसपिरेशन, इवेपोट्रांसपिरेशन क्या होता है, इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन कितना हो रहा है, मतलब प्लांट को टोटल अपनी जो एक्टिविटी होती है ना, जो उसकी फोटोसिंथेसिस होती है, उसको करने के लिए इवेपोट्रांसपिरेशन वाटर चाहिए होता है, क्योंकि जितना ही वाटर लूज करेगी उतना ही हमें डालना है कुल मिला के। तो अगर हमने उसका इवेपोट्रांसपिरेशन मेजर कर लिया तो उतना ही वाटर हमें अप्लाई करना होता है। तो हमें पता लग जाएगा कि वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना अप्लाई है, वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना हो जाएगा एरिया, और इस प्लांट से कितना इवेपोट्रांसपिरेशन वाटर लॉस हो रहा है। आपने यहाँ से वॉल्यूम निकालोगे तो you are having the information how much volume you need for the irrigation, because you have measured the evapotranspiration. And how you will measure the evapotranspiration, उसका फॉर्मूला होता है कि आप क्रॉप का रेफरेंस इवेपोट्रांसपिरेशन ले लो, क्रॉप कोएफिशिएंट आप टेबल से ले लो और आप डिजाइन कर दो, तो ईटी वहाँ से मिल जाएगा आपको, ईटी मिल गया। अभी बेसिक चढ़ते हैं, आपका वॉल्यूम आ गया। अच्छा, फिर आप देखोगे कितने टाइम के लिए आप ऑपरेट करना चाहते हो सिस्टम को, तो आप यहाँ से डिस्चार्ज रेट निकालोगे, that is volume divide by time, तो आपके पास डिस्चार्ज रेट आ जाएगा। अब आप डिस्चार्ज रेट को आपको पता है ये फॉर्मूला होता है two N into S L into S M into I. ये आपको ये निकालना है, ये निकालना है और ये निकालना है। अब एप्लीकेशन रेट तो यहीं से निकलेगा, एप्लीकेशन रेट तो आपको मेन चाहिए, कितना एप्लीकेशन रेट के आपको डिजाइन करना है, how much application rate you need. तो you are having the Q now, आपके पास क्यू आ गया। अब आपको एस एल और एस एम चाहिए। एस एल और एस एम जब आप खरीद, एस एल क्या है, ये मेन लाइन है, मेन लाइन में आपके ये लगे हैं, तो मेन लाइन के अलोंग स्पेसिंग आपकी एस एम है, लेटरल के बीच की, लेटरल पे आपके स्प्रिंकलर लगे हैं, ये आपकी एस एल है।
ठीक है, एसएल और एसएम ये आप जब खरीदने आते हो ना मैन्युफैक्चरिंग, इनका फॉर्मूला होता है। तो एसएल और एसएम के हमारे पास एम्पेरिकल फॉर्मूले हैं, ये एम्पेरिकल फॉर्मूले आपको ये याद करके आना है। तो एम्पेरिकल फॉर्मूले तो जब आप खरीदने आओगे बाजार में, आपको बस एक फैक्टर पूछना होता है, ओवरलैपिंग फैक्टर। अगर आपको वो ओवरलैपिंग फैक्टर पता है, यहाँ से एसएल निकाल लोगे, एसएम निकाल लोगे, तो एसएल आपके पास आ गया, एसएम आ गया, क्यू आ गया, अब यहाँ से आई, आई एप्लीकेशन रेट निकाल लोगे। इस तरीके से आप कंप्लीट डिजाइन करते हो। हाँ, नंबर ऑफ स्प्रिंकलर कैसे निकालोगे? अगर मुझे टोटल एरिया पता है लैंड का, देखो ये आपको पता है ये वाला, ये वाली फिगर कि ये आपकी एस एम है और ये एस एल है, तो एक स्प्रिंकलर जो है S L into S M करता है। अगर मेरे को टोटल एरिया ऑफ लैंड पता होगा तो मैं यहाँ टोटल नंबर ऑफ स्प्रिंकलर निकाल लूंगा। तो these are the basic dimension. The first you will have to you will have to go through the area, you have to measure the evapotranspiration. With the help of the evapotranspiration you need how much volume of the water you need. The volume is equal to the area into the evapotranspiration divide by the application efficiency. आपको एप्लीकेशन एफिशिएंसी कुछ भी एज्यूम कर सकते हो, 80 से 90% कुछ भी एज्यूम कर सकते हो। तो आपके पास ये आ गया। ईटी मैक्स आप कैसे मेजर करोगे? ईटी मैक्स आपका होता है रिफरेंस इवेपो ये ET naught into KC into KS, ये आपका होता है reference evapotranspiration. Reference ET max क्या होता है? मैक्सिमम इवेपोट्रांसपिरेशन। केसी आपका होता है क्रॉप कोएफिशिएंट और ये आपका होता है स्ट्रेस कोएफिशिएंट। अगर केएस गिवन नहीं हो तो उसको 1 ले सकते हो, ठीक है। तो आपने ईटी मैक्स कर लिया। Now you are having the volume, then now you can calculate the Q. That discharge is a volume divide by the time. आप ऑपरेटिंग आवर को फिक्स करो, आपको यहां से क्यू मिल जाएगा। Now the Q you, you will have to equate with this, right? The Q should be 2N SL SM into I. आपको आई निकालना है यहां से आई, तो आपको एसएल भी चाहिए, एसएम भी चाहिए और 2N भी चाहिए। How you will calculate the number of the sprinkler? It will be the total area. आपको पता है एक एरिया कितना कवर करते हैं, वो इतना S L into S M के बराबर, ये इतना एरिया कवर करते हैं एक, ऐसे बहुत सारे लगे होंगे स्प्रिंकलर, है ना। तो टोटल कितने हो जाएंगे? Area total divide by S L into S M. तो एन आप यहां से निकाल लोगे, you will compute N from this equation. How you now the S L and S M. S L और एस एम के लिए हमारे पास ये रही इक्वेशन। एस एल का फॉर्मूला आपका होता है D M I, that formula that you will have to remember, 1 minus F by two, और एस एम आपका होता है D M N, 1 minus F by two. The F is a overlapping factor, ठीक है ना। मैन्युफैक्चरिंग और ये सब आपको याद करना पड़ेगा। एफ की वैल्यू जनरली 0.7, आप बस याद करो एफ ओवरलैपिंग फैक्टर है और ये डीएम आपके मैन्युफैक्चरिंग फैक्टर है, बस आपको इतना याद करके आना पेपर में। तो एस एल एस एम आप यहां से निकाल लोगे। Now you are having the S L, just put in this equation, put in this equation, the N you have calculated from this, just you calculate the I. Now you are having the application rate, right. तो आपके पास यहां से एन आ गया, नंबर ऑफ स्प्रिंकलर, आपने आई, आई यहां से निकालोगे, टोटल क्यू आपको पता है, तो आपको आई मिल जाएगा। Now you are having the S L, you are having the S M, you are having the N, you are having the application rate, चारों के चारों चीज आपके पास आ गई, ठीक है। अब आपको निकालना है पावर आउटपुट कितना होगा। पावर आपका कितना होता है, डिस्चार्ज इनटू पी, ठीक, कितने आपको पी पर ऑपरेट करना है।
अब प्रेशर तो आपको पता होगा, प्रेशर क्या होता है, रो जी एच भाई, और एच कौन सा ले लो, कंप्लीट एच। अब आपको जितने भी हेड चाहिए होते हैं, like minimum pressure for the sprinkler, friction head हो गया, राइजर के लिए हेड हो गया, सक्शन के लिए हेड हो गया, फ्रिक्शन हेड लॉस हो गया, टोटल हेड यहाँ पे लिखो तो इस तरीके से आप डिजाइन कर सकते हो। तो बेसिक डिजाइन के ये आपके सात स्टेप हैं। सबसे पहले आपको ये वी ए निकालना है, फिर क्यू निकालना है, then you will have to measure the S L and the S M, then, then you will have to measure the N, then you put in the equation, you will find the I, then you the discharge into pressure multiply करोगे पावर मिल जाएगा। तो ये आप आंसर में लिख सकते हो अपने पूरे। These are the basic steps for the designing, ठीक है। अगर आपको चीजें एज्यूम नहीं है तो एप्लीकेशन एफिशिएंसी 80% एज्यूम कर लेना है, एप्लीकेशन रेट तो आपको निकालना होता है, ओवरलैपिंग फैक्टर 0.7 एज्यूम कर सकते हो, ऑपरेटिंग टाइम 4 आवर एज्यूम कर सकते हो, के एस एफ 1 एज्यूम कर सकते हो, फ्रिक्शन हेड आप 5% ऑफ एच एम कर सकते हो, मेन हेड का, ये सब आप एज्यूम कर सकते हो, ये सब एजम्पशन गिवन है, ठीक है। अब आपका देखो ये तो था basic design. In the basic design you have calculated the number of the sprinkler and all these kind of things. Now we will move to the hydraulic design. Hydraulic design के सबसे पहले देखो ये फॉर्मूला याद करना बहुत मुश्किल है, ये तो आप लिख दोगे तो मैं पूरा ऑलरेडी डिस्कस कर ही चुका हूँ। एरिया आपको पता है और इसका प्रेशर हेड पता है, तो एरिया आपका pi by four D square into two G H है। देखो in the I F S you will have to mention the formulas and the step, या तो आप फ्लो चार्ट बना सकते हो लेकिन फॉर्मूले आपको लिखने पड़ेंगे विदाउट the formula. लेकिन हमें देखो ये फॉर्मूला याद करना बहुत मुश्किल है, this formula is very difficult to remember in the long term, तो इसको लास्ट में डिस्कस करेंगे। ये आल्सो बहुत डिफिकल्ट है, अगर आप बहुत अच्छे से करना चाहते हो तो कर देना, लेकिन सबसे मेन है ये, the very very main is the this, ये आपको मेंशन करना पड़ेगा। आपको डिजाइन का कोई भी क्वेश्चन आए, आपको पहला बेसिक स्टेप लिखने है और ये डायग्राम और ये आपने इक्वेशन लिख दी तो आपको बहुत ज्यादा चांसेस है टीचर will get impressed. अब ये क्या बोल रहा है बेसिकली, देखो इसमें क्या है, ये आपकी मेन लाइन है, that is your main line, ये आपका लेटरल लगा है, ये आप पिक्चर को समझना, ये बहुत मुश्किल है, very difficult, very very difficult, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। ये मेन लाइन पे मुझे एच एन हेड चाहिए total, that is amount of the head that you need at the main line. Lateral आपके ये रहे, यहाँ पे मैंने स्प्रिंकलर लगा दिया ये, ठीक है। अब टोटल हेड क्या होता है, ये आपका होता है राइजर का हेड। ये देखो जब भी आप बनाओ ना डायग्राम तो राइजर का जो ये वाला हेड होगा वो आपको ये इसके साथ वो करना, अगला जो बनाओगे है ना, ये ऐसे रहेगा, ये ऐसे रहेगा। अब देखो इसमें क्या है, ये एच आर है, लेटरल ये रहा, लेटरल के लास्ट स्प्रिंकलर पे आपका एच नोट हेड है। एच नोट हेड के मेजर कर रहा है कि लास्ट स्प्रिंकलर पे हेड कितना है, ये एच नोट है। इसके ऊपर आपका फ्रिक्शन हेड लॉस होता है, that is H F, ये आपका फ्रिक्शन हेड लॉस है, that is H F. आपको थोड़ी चीज याद ही करनी पड़ेगी इसमें, क्योंकि आपको अगर नॉन एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से तो और चीज है, और एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से हो तब भी ये चीज याद करनी पड़ेगी। तो आप या इस पॉइंट पर अगर आप देखोगे तो ये आपका एच आर स्प्रिंकलर हेड हो गया।
यहाँ पे जो हेड लॉस की लाइन आती है वो ऐसी तिरछी आती है। ये आपका होता है, अगर आप यहाँ पे लाइन खींचोगे स्ट्रेट लाइन ये, तो ये आपका होता है three by fourth H F. मैं बता दूंगा अभी, बहुत अभी डिफिकल्ट लगेगा एक बार। ये one by fourth H F होता है ये, और यहां से लेकर यहां तक आपका एच ए होता है, और यहां से लेकर यहां तक आपका three by fourth H E होता है। देखो इसमें हो क्या रहा है बेसिकली, आपको ये टोटल हेड चाहिए होता है, ये आपका मेन लाइन है, ये मेन लाइन, मेन लाइन में कितना हेड चाहिए। लेटरल जो आपके स्लोप पे इंस्टॉल होते हैं, इसके कारण आपको चार हेड मिलते हैं। एक तो आपका फ्रिक्शन हेड लॉस हो गया, एक आपका एलिवेशन हेड होता है क्योंकि लेटरल आपके इंस्टॉल लाइक स्लोप पर है, it's not, वो सीधे नहीं है। एक मिनट कहाँ गया, एक मिनट, है ना। देखो ये मेन लाइन है आपकी, ये मेन लाइन है, लेटरल आपके स्लोप पर है, ये आपके लेटरल की स्लोप है ऐसे करके। अब आपको पता है ये आपका नोजल लगा है ये, ठीक है। अब होता क्या है बेसिकली इसमें, मैं एक बार फिर से डायग्राम बना दूं। देखो अब आपको डायग्राम याद ही करना है ऐसा कुल मिला के। लेटरल्स ये रहे सर, लेटरल्स ये रहे। आपको अपना ट्रेपेडल बनाना है सबसे पहले, ट्रेपेडल बना दो ऐसे करके, ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया, ट्रेपेडल बना दिया। यहाँ पे जो हेड है लास्ट वाला जो है, इसको एच नोट से दिखा दिया, ये एच नोट है, इसको टोटल को एच एन से, this much head that you need, ये आपका टोटल एच एन है। एच नोट से ऊपर आपका फ्रिक्शन हेड होता है, that is H F. यहाँ पे एक हॉरिजेंटल लाइन खींची ऐसे, यहाँ पे एक हॉरिजेंटल लाइन खींची ऐसे, यहाँ पे एक नोजल बनाया है जिसका हेड जो है इसके बिल्कुल टच करे ऐसे करिए। ये बन गया डायग्राम, बहुत आसान है करना। ये रहा, ऐसे आएगा। ये आपका हेड लॉस आपका होता है three by fourth of friction. ये टोटल एच एफ है ना, तो ऊपर वाला जो इसकी लाइन से ऊपर होता है वो three by fourth H F होता है, और ये वाला आपका one by four H F होता है। तो अगर मैं इसको दिखाऊं तो it will be one by fourth H F. इस लाइन, इस पॉइंट से और राइजर के हाइट तक आपका होता है एच ए हेड, ए वाला। ये आपका फ्रिक्शन हेड हो गया, this is your friction head. ये आपका राइजर हेड हो गया यहां से यहां तक, और इसके ऊपर ये वाला, ये आपका होता है three by fourth of H E. Elevation जो हेड होगा, ये जो स्लोप पर है, एलिवेशन जो हेड होगा उसका थ्री बाई फोर्थ कंपोनेंट होता है। ये अगर टोटल एलिवेशन एच ई है तो ये उसका थ्री बाई फोर्थ कंपोनेंट होता है, राइट। तो इस तरीके से आप इसका डायग्राम को बनाते हो। तो अब एच एन क्या हो जाएगा, एच एन आपका होता है एच ए, देखो टोटल हेड है तो किसके इक्वल होगा, this plus this plus this plus this. तो ये आपको याद करना है, H A plus H R, सबको जोड़ दो, three by fourth of H F plus three by fourth of H E, that you will have to mention. अब ये क्या है, the head required at the main line, ये क्या है राइजर का हेड, ये क्या है फ्रिक्शन लॉस, और ये क्या है due to elevation difference. H A क्या है, देखो एच ए आपका इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक है ये, तो एच ए आपका हो जाएगा this H note प्लस ये वाली डिस्टेंस, ये वाली, that is one by fourth of H F, H A आपका ये हो जाएगा। तो ये आपको दोनों चीजें मेंशन करनी है। अच्छा, ये एच एन तब है जब ये ऐसा है, स्लोप पर है। अगर यही लाइन सीधी होती तो टोटल एच एन बस इतना होता है यहाँ पे यहाँ, राइट। आप सोचो ये है ही नहीं, तो एच एन आपका सिर्फ यहाँ से यहाँ तक होता, तो क्या होता, H naught plus H F के बराबर होता। तो अगर ये एच एन स्लोप में है तो ये वाली इक्वेशन, और अगर स्ट्रेट है तो H naught plus H F. अब ये याद करना बहुत मुश्किल है, आपको ये डायग्राम बनाना आना चाहिए और याद करना आना चाहिए, बस कुछ मिला के आपको ये इक्वेशन लिखनी है। This is a fundamental equation. अगर एच एन फ्लैट है, सबसे मेन है ये वाली इक्वेशन, ये ये ध्यान रखना है, प्लस माइनस एच ही होता है। अगर आपका लेटरल अपर डायरेक्शन में है तो प्लस होगा, डाउन में है तो आपका ये हो जाएगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। एच ए किसके इक्वल है, H naught plus H F के। अब इसको याद करना बहुत आसान है, जैसे याद करो, देखो स्प्रिंकलर का डिजाइन तभी होगा जब आपकी स्प्रिंकलर में फील आएगी। क्या आएगी सर? स्प्रिंकलर में फील आएगी। तो स्प्रिंकलर की स्पेलिंग ई आर ना याद करके ए आर याद करना, राइट। स्प्रिंकलर की स्पेलिंग याद करोगे ए आर स्प्रिंकलर फील लेनी है, राइट। तो बस ये याद करो ए आर एफ ई, ये रहा। तो टोटल हेड जो होता है उसको हम एच एन से दिखाते हैं मेन लाइन पे, वो आपका होता है H A plus H R plus H F plus H E. Sprinkler की फील लेनी है, इसमें थ्री बाई फोर से मल्टीप्लाई करा, इसमें थ्री बाई फोर से माइनस कर दिया, आपकी हो गई इक्वेशन। अगर आप ये पेपर में कर दो और यहाँ पे कुछ भी डायग्राम बना देना, लेटरल ऐसा करके कुछ भी बना देना, ये एच एन दिखा देना, मैंने वैसे बताया है कैसे बनाना है, लेकिन अगर आप कुछ भी बना दोगे तब भी नंबर मिल जाएंगे। बनाने का तरीका फिर से बता देता हूँ। लेटरल बनाया यहाँ पर, पहले ट्रेपेडल बना लो इस शेप का, ट्रेपेडल बन गया ये। यहाँ पे आपका लास्ट स्प्रिंकलर लगेगा, ये आपका एच नोट है, इससे पूरा आपका टोटल एच एफ है यहाँ पर। अब एक पॉइंट यहाँ सेलेक्ट करो, एक पॉइंट यहाँ सेलेक्ट करो, इससे ऊपर आपका three by fourth H F होगा, इससे नीचे three by fourth H E होगा, दोनों three by fourth H E हो गए। यहाँ पे एक नोजल बनाया, ये आपका एच आर हो गया, और इससे लेके यहाँ तक आपका एच ए हो गया। ये इस तरीके डायग्राम बन जाएगा। तो एच एन आपका हो जाएगा, यही फील लेनी है, स्प्रिंकलर फील एफ ई है ना, स्प्रिंकलर लास्ट के ए आर और फील, ई आर नहीं है, याद कर लो ए आर है। तो एच एन क्या हो जाएगा, H A plus H R plus three by fourth of H F plus three by fourth of H E. तो इस तरीके से जो आप चीजों को याद कर सकते हो। अगर आपने ये डायग्राम वहां पे बना दिया तो बस हो गया। और एक और इक्वेशन आपको याद करके आनी है, ये वाली एफ वाली रिडक्शन फैक्टर की। रिडक्शन फैक्टर की, ये देखो मैं बताऊंगा कि ये कैसे आपको डिजाइन करना है, स्टेप्स क्या होते हैं, ये भी आपको याद करके आना है। फ्रिक्शन फैक्टर क्या होता है, one upon M plus one, one by two N plus root M minus one divide by six N square. ये आपकी रिडक्शन फैक्टर की इक्वेशन होती है। एन आपके नंबर ऑफ स्प्रिंकलर होते हैं, स्मॉल एन से दिखाते हैं, वही कैपिटल एन है, नंबर ऑफ स्प्रिंकलर होते हैं। एम आपकी वैल्यू होती है जो आपको डार्सी बर्च इक्वेशन टेबल से मिलेगी, मतलब आप बोल सकते हो ये एम्पेरिकल वैल्यू है एम। तो आपको एफ जो है रिडक्शन फैक्टर जो है याद करना है, इसकी फॉर्मूला ये रहा, ठीक है। अब आपने ये कर लिया, अब देखो आपके कौन कौन से, आपका ये मेन लाइन है, अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहीं पे बना देता हूँ हाँ, ये मुझे ये बताना टोटल हेड आपका कितना होता है, ये होता है टोटल हेड। तो टोटल हेड आपका देखो एच एन आपने निकाला था मेन लाइन में, ये क्या है मेन लाइन में। आपको सपोज करो ये रहा सोर्स था आपका, ये रहा सोर्स, मैंने बताया था यहाँ पंप लगा होता है, ये पंप, ये पंप आपका लगा हुआ है, राइट। अगर फिर से डायग्राम बनाऊं, ये आपका सपोज करो ये सोर्स है, राइट, यहाँ पे, यहाँ पे आपने पंप को आपने यहाँ पे लगा दिया, राइट, ये सोर्स पंप, राइट। पंप क्या कर रहा है, ये मेन लाइन है आपकी, मेन लाइन यहाँ पे भेज रहा है और फिर आप आगे लेटरल भेजो। अभी आपने मेन लाइन पे हेड निकाला एच एन, जो टोटल प्रेशर हेड आपका आया था, जैसे हमने याद करा ए आर फील से, मैंने ये लिखा भी है ए आर फील, इसको हमने याद कर लिया, तो आपका टोटल हेड आ गया एच एन का। अब आप जो है अपना, अब आपको यहाँ पे सपोज करो मेन यहाँ पे तो टोटल फ्रिक्शन लॉस हो रहा है, फ्रिक्शन लॉस को मैं एच एम से दिखा रहा हूँ, तो एक आपका फ्रिक्शन लॉस हो गया एच एम का, राइट। ये जो जंक्शन का पॉइंट है एच जे, ये आपका थोड़ा एलिवेशन पर होगा, तो इस एच जे को हेड को मैं एलिवेशन हेड से दिखा रहा हूँ, जंक्शन हेड, ठीक है। और पंप जहाँ से सक कर रहा है, ये पंप है आपका, तो ये आपका सक्शन हेड हो गया। तो मतलब टोटल हेड कितना हो जाएगा सर, मेन लाइन में तो हमें एच एन चाहिए, लेकिन थोड़ा फ्रिक्शन लॉस हो गया। मेन लाइन जो है जंक्शन जो है पंप से ऊपर लगा हुआ है, जो आपका जंक्शन हेड हो गया, प्लस पंप जो है सोर्स से आ रहा आगे हेड, तो सक्शन हेड हो गया। ये चारों हेड मिलके आपको सम होंगे तो ये आपका ये आ जाएगा। और ये वाला फॉर्मूला जो हमने लगाया, ये फॉर्मूला तभी एप्लीकेबल है, इसके भी दो फॉर्मूले होते हैं, मैंने एक ही लिखा है। ये फॉर्मूला तभी एप्लीकेबल है जब आपकी ये मेन लाइन आ रही है और अगर आपकी ये लेटरल आ रही है, ये आपका पहला स्प्रिंकलर है। पहले स्प्रिंकलर की स्पेसिंग देखो, ये तो स्पेसिंग एस एल होती है ये इन दो स्प्रिंकलर के बीच में, लेकिन जो ये वाला है और ये वाले स्प्रिंकलर की स्पेसिंग को एस एल डैश से दिखाते हैं। अगर एस एल डैश आपके एस एल के बराबर है तभी ये फॉर्मूला एप्लीकेबल होता है। ज्यादा आपको पढ़ना नहीं है, ये फॉर्मूला लिखना है और ये बढ़ गया। ये फॉर्मूला अगर याद करके ले आ सकते हो, बहुत मुश्किल है तो एच एफ का लिख सकते हो formula, otherwise is very difficult to remember this formula, very difficult. तो एच एफ का ये फॉर्मूला याद करना बहुत मुश्किल है। अगर आप करके लेना जा सकते हो तो जाकर जा सकते हो, लाइक के सी एल क्यू की empirical formula, L length pipe है, डी डायमीटर है, एफ फ्रिक्शन फैक्टर है, ये सब। अब देखो, अब क्वेश्चन आएगा तो करो कैसे, डिजाइन आपके दो तरीके से हो सकते हैं। एक तो मैंने ये वाले स्टेप बताए थे आपको, आपको मैंने ये वाले स्टेप तो बिल्कुल क्लियर कर दिया था बेसिक डिजाइन के, जो आसान भी है। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप क्या करो, बेसिक डिजाइन लिखो, ये बेसिक डिजाइन है, दिस दिस दिस, ये तो आपको लिखना पड़ेगा बेसिक डिजाइन, ये आप लिखो। और हाइड्रोलिक डिजाइन का सिर्फ ये डायग्राम बना के आ जाओ, ये वाला, जस्ट हाइड्रोलिक डिजाइन का ये डायग्राम बना के आ जाओ, ये वाले, ये इक्वेशन अंडरलाइन कर दो अगर आप याद कर सकते हो, और एक एफ की equation, the teacher will get impressed. अगर आपने ये इक्वेशन लिख दी पेपर में, ये इक्वेशन लिख दी, ये डायग्राम बना दिया, दिस डायग्राम, और अगर आपने ये स्टेप्स मेंशन कर दिए, बस हो गया आपका काम, ये पूरे स्टेप्स। तो आपको देखना है कि आप कितने पढ़ाई कर रहे हो। अगर आप एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से नहीं हो तो आप सिर्फ पहले स्टेप्स जो है डिफाइन कर सकते हो।
ठीक है। अब देखो इसमें आपका होता क्या है बेसिकली, जो हम हाइड्रोलिक डिजाइन करते हैं वो कैसे करते हैं, मैं पिक्चर देता हूँ आपको। सबसे पहले हम डेप्थ ऑफ वाटर एप्लीकेशन निकालते हैं, अगर आपको अवेलेबल वाटर होल्डिंग कैपेसिटी पता है। जो हम डेप्थ ऑफ वाटर अप्लाई निकाल लेते हैं, फील्ड कैपेसिटी और विल्टिंग पॉइंट डिप्लीशन से आपने निकाल ली। फिर आपको पता लग जाता है कितने फ्रीक्वेंसी आपको चाहिए, कितने डेज तक आपको अप्लाई करना है, D W dash by C U से निकालते हो। फिर आपको यहाँ से कैपेसिटी, कैपेसिटी ऑफ वाटर का क्या है, आपने एरिया मेजर कर लिया, डेप्थ ऑफ वाटर अप्लाइड पता है आपको, आपको ये पता है कितनी फ्रीक्वेंसी है, कितने आवर्स तक मैं अप्लाई करूंगा, एप्लीकेशन एफिशिएंसी। ये कैपेसिटी का फॉर्मूला होता है, आपके पास कैपेसिटी आ जाएगी। आपने कैपेसिटी को फॉर्मूला यूज करके number of sprinkler, S L, S M, ये सब आप एज्यूम कर सकते हो, या फिर आपको ये बेसिक डिजाइन से मिल जाएंगे। बेसिक डिजाइन से मिल गए। अब आपके number of sprinkler basic design से आप रिडक्शन फैक्टर निकाल लोगे एफ एम। अब एफ का यूज करके आप फ्रिक्शन हेड लॉस निकालते हो, क्योंकि एफ जो है, जो आप एफ का फॉर्मूला अभी याद कर रहे थे, M plus one plus two N plus root M minus one six N square, ये आपका फ्रिक्शन हेड लॉस में यूज होता है। इससे आप फ्रिक्शन हेड लॉस निकालोगे, फिर आप टोटल पावर को कंप्यूट करोगे। मतलब we need F for only for the friction head loss, और एफ के लिए आपको टोटल नंबर ऑफ स्प्रिंकलर चाहिए जो आप यहां से जो है प्रोसीड करोगे। तो ये स्टेप्स हो गए हाइड्रोलिक डिजाइन के। अगर आप पेपर में दोनों मेंशन करना है तो दोनों मेंशन कर सकते हो। ये फॉर्मुलेस हैं जो बहुत ज्यादा यूज होते हैं, मैंने कंपाइल कर दिए हैं, ये फॉर्मुलेस आपके बहुत ज्यादा यूज होते हैं। ये आपका नोजल का फॉर्मूला हो गया इंडिविजुअल का, ये दो नोजल लगी हो, लाइक एक ही स्प्रिंकलर में क्या होता है, दो नोजल लगी होती हैं ऐसे, इसका सीडी अलग है, इसका सीडी अलग है, डायमीटर डी वन है, डायमीटर डी टू है, इसका हेड एच वन है, इसका हेड एच टू है। तो एरिया इंटू वेलोसिटी, एरिया कितना हो जाएगा, pi by four D one square, velocity root two G H one, pi by four D T square root two G H two. अगर दोनों का डायमीटर सेम है तो डी कॉमन ले लो, नहीं है तो दोनों का अलग अलग रखो, सिंपल है। एक फॉर्मूला ये रहा, two N into S L into S M into I, ये रहा, और एक आपका ये रहा। इसके न्यूमेरिकल बहुत ईजी हैं। न्यूमेरिकल क्या होते हैं इसके बहुत ज्यादा ईजी हैं जो आप करके आ सकते हो स्प्रिंकलर इरिगेशन के। ये आपके डेप्थ ऑफ वाटर के रूट जोन होगा, तो इस तरीके से जो है आप अपनी कैपेसिटी भी निकाल सकते हो। तो इसमें इतना ही है। Thank you very much.